साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ सतगुरु माता जी की कृपा से आप सभी अच्छे होंगे। एक नई साखी के साथ फिर से हाजिर हूँ मैं आपके ही अपने चैनल पर। साध संगत जी, सेवा का दिखावा करने के बजाय कहीं और ना जाकर अपने आसपास के लोगों की सेवा अगर प्रत्येक व्यक्ति कर ले तो कोई भी मुश्किल घड़ी हो वो आसानी से गुजर जाती है। और आज की साखी इसी विषय पर आधारित है। चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक बार की बात है कि एक सब्जी वाले ने तीसरी मंजिल की घंटी का बटन दबाया। ऊपर बालकनी का दरवाज़ा खोलकर बाहर आई महिला ने नीचे देखा। सब्जी वाले ने उस महिला से कहा कि बीबी जी, सब्जी खरीद लो, बताओ क्या क्या तोलना है। कई दिनों से आपने मुझसे सब्जी नहीं खरीदी, क्या कोई और सब्जी वाला आपको सब्जी देकर जा रहा है? तब इस पर उस महिला ने कहा कि रुको भैया, मैं नीचे आती हूँ। वो महिला नीचे उतर कर आई और सब्जी वाले के पास आकर बोली कि भैया, अब तुम्हें हमारे घर की घंटी बजाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें सब्जी नहीं खरीदनी है। तब इस पर सब्जी वाले ने कहा कि कैसी बात कर रही हैं बीबी जी, सब्जी खाना तो सेहत के लिए बहुत ज़रूरी होता है, क्या आप किसी और से सब्जी खरीदते हो? तब इस पर उस महिला ने कहा कि नहीं भैया, अब मेरे पति के पास कोई काम नहीं है, किसी तरह से हम लोग अपने आप को जिंदा रखे हुए हैं। जब हमारे घर में सब ठीक हो जाएगा, घर में कुछ पैसे आ जाएंगे तो मैं तुमसे ही सब्जी खरीदा करूंगी, मैं किसी और से सब्जी नहीं खरीदती हूँ। जब तुम घंटी बजाते हो तो मेरे पति को बहुत बुरा लगता है, मेरे पति को अपनी मजबूरी पर गुस्सा आने लगता है, इसीलिए भैया अब तुम हमारी घंटी मत बजाया करो। इतना कहकर वो महिला अपने घर में वापस जाने लगी। साध संगत जी, सब्जी वाले ने उस महिला को रोककर कहा कि बहन जी, थोड़ा रुक जाओ, हम इतने सालों से आपको सब्जी दे रही हैं, जब तुम्हारे अच्छे दिन थे तब तुमने हमसे खूब सब्जी और फल खरीदे थे, अब अगर थोड़ी सी परेशानी आ गई है तो क्या हम तुमको ऐसे ही छोड़ देंगे? सब्जी वाले ने उस महिला से कहा कि बीबी जी, हम सब्जी वाले हैं, कोई नेता तो है नहीं कि वादा करके छोड़ दे, आप दो मिनट यहीं रुके रहो। और सब्जी वाले ने एक थैली के अंदर टमाटर, आलू, प्याज, घिया, करेले डालने के बाद धनिया और मिर्च भी उसमें डाल दिया। ये देखकर महिला बहुत हैरान थी।
उसने तुरंत सब्जी वाले से कहा कि भैया, तुम मुझे उधार सब्जी दे रहे हो, कम से कम तोल तो लेते और मुझे पैसे भी बता दो, मैं तुम्हारा हिसाब लिख लूंगी। जब सब ठीक हो जाएगा तो मैं तुम्हारे पैसे वापस कर दूंगी, उस महिला ने कहा। तब इस पर सब्जी वाले ने कहा कि वाह, ये क्या बात हुई भला, तोला तो इसलिए नहीं है कि कोई भी मामा अपने भांजी और भांजे से पैसे नहीं लेता है, और बहन, मैं कोई एहसान नहीं कर रहा हूँ, ये सब पैसे मैंने यहीं से कमाए हैं, इसमें तुम्हारा हिस्सा भी है। मैं गुड़िया के लिए आम रख रहा हूँ और अपने भांजे के लिए मौसमी रख रहा हूँ। तुम बच्चों का खूब ख्याल रखना, क्योंकि ये बीमारी बहुत बुरी है। और आखिरी बात भी सुन लो, घंटी तो मैं जब भी आऊँगा तब मैं ज़रूर बजाऊंगा। इतना कहकर सब्जी वाले ने मुस्कुराते हुए दोनों थैलियां महिला के हाथ में थमा दी। उस महिला की आंखें मजबूरी की जगह स्नेह के आंसुओं से भरी हुई थी। इसीलिए साध संगत जी, सेवा का दिखावा करने के बजाय कहीं और ना जाकर अपने आसपास के लोगों की सेवा अगर प्रत्येक व्यक्ति कर ले तो ये मुश्किल घड़ी भी आसानी से गुजर जाएगी और आत्मा आनंद और अमृत से तृप्त हो जाएगी। साध संगत जी, इस दुनिया में अभी भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो इस तरह की सेवा करके अनजाने रिश्ते कायम कर लेते हैं। करीब दो साल पहले की बात है, मोहन और उनकी पत्नी ने किसी धार्मिक यात्रा का मन बनाया और अपने बेटे को बताया कि अयोध्या से रामेश्वरम की कोई यात्री ट्रेन जा रही है, उसकी टिकट ऑनलाइन बुक करवानी थी। बस फिर क्या था, मोहन जी के बेटे ने इंटरनेट पर सब देखभाल करके मोहन और उनकी पत्नी की टिकट बुक करा दी। निश्चिंत होकर मोहन और उनकी पत्नी समय पर अपनी तैयारी करके रेलवे स्टेशन पर पहुंच गए। यात्रा के टिकट में भोजन, होटल में ठहरने की और बस के द्वारा दार्शनिक स्थल तक पहुंचने की व्यवस्था थी। मोहन और उनकी पत्नी अपनी सीट पर जाकर बैठ गए और उनकी नज़र सामने बैठे बुजुर्ग दंपति पर पड़ी, जो कि उनके साथ ही यात्रा पर जा रहे थे। साध संगत जी, मोहन की उनसे बातचीत हुई तो मोहन ने देखा कि वो बुजुर्ग दंपति थोड़ा परेशान से दिख रहे थे। मोहन ने उनसे पूछ ही लिया कि आप लोगों के साथ कौन है? तब वो हंसते हुए कहने लगे कि आप लोग ही हैं हमारे साथ। तब मोहन ने उस बुजुर्ग दंपति से कहा कि बहुत अच्छी बात है, अब हम लोग सब साथ में दर्शन करेंगे। थोड़ी देर के बाद वो बुजुर्ग दंपत्ति बड़े संकोची भाव से मोहन से कहने लगे कि बेटा, एक नंबर पर फोन लगा दो, हम अपना फोन जल्दी जल्दी में घर पर ही भूल आए हैं। मोहन ने कहा कि कोई बात नहीं, आप नंबर बताइए। जब मोहन ने फोन लगाया तो वो फोन उस बुजुर्ग दंपत्ति के बेटे ने उठाया और घबराता हुआ उनका बेटा कहने लगा कि आप लोग कृपया मेरे माता पिता का ध्यान रखिएगा। तो मोहन ने उस बुजुर्ग दंपत्ति के बेटे को कहा कि भैया चिंता मत करो, हम आपके माता पिता को अपने साथ ही रखेंगे। ये सुनकर बुजुर्ग दंपत्ति खुश हो गए और मोहन और उनकी पत्नी यात्रा के दौरान बुजुर्ग दंपत्ति के साथ ही रहे। वो जहां पर भी जाते थे साथ में ही जाते थे। लगभग बारह दिन तक उन सभी ने पूरा दक्षिण भारत दर्शन किया। रामेश्वरम, तिरुपति बालाजी, मीनाक्षी मंदिर कन्याकुमारी आदि ऐतिहासिक स्थलों के दर्शन किए और साथ में रहते हुए उनमें आपस में इतना स्नेह हो गया था कि मोहन और उनकी पत्नी को लगा कि जैसे वो अपने माता पिता के साथ में ही है, क्योंकि वो बुजुर्ग दंपत्ति बहुत ही स्नेही स्वभाव के थे। साथ संगत जी, वो बुजुर्ग दंपत्ति मिर्जापुर के पास किसी गांव से आए थे और वो दोनों रिटायर शिक्षक थे। उन दोनों ने अपने जीवन के किस्से और अनुभव मोहन और उनकी पत्नी के साथ साझा किए और बहुत सारे भजन भी सुनाए और उन लोगों की पूरी यात्रा बहुत ही सुखद रही। अब बारी आई घर पर लौटने की। मोहन और उनकी पत्नी का झांसी रेलवे स्टेशन आने ही वाला था कि दोनों बुजुर्गों की आंखों से अश्रुधारा बहने लगी। उन बुजुर्ग ने मोहन को गले लगाते हुए कहा कि बेटा, अब कब मिलना होगा? मोहन भी विदाई के पल से रूंधे गले से बोले कि आप लोगों का नंबर हमारे पास है, हम सभी फोन पर बात करते रहेंगे। साथ संगत जी, ये मोहन के जीवन का बहुत ही अच्छा अनुभव था। ये अनजाने रिश्ते भी कितने प्यारे होते हैं। मोहन का उस बुजुर्ग दंपत्ति से कोई भी रिश्ता नहीं था, फिर भी उनमें इतना स्नेह हो गया। एक छोटी सी मदद से मोहन का और उनकी पत्नी का उस बुजुर्ग दंपत्ति से एक अनजाना रिश्ता कायम हो गया था। साथ संगत जी, आपको आज की साखी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी आपसे एक नई साखी के साथ, नए विचारों के साथ। साथ संगत जी प्यार से कहना, Dhan nirankar ji.